हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे GK के टॉप टेन क्वेश्चंस के विषय में, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? आपके ऑप्शन है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, तीन हज़ार तैंतीस किलोमीटर, इकतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत की पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, यानी कि भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? आपके ऑप्शन है इकसठ सौ किलोमीटर, बासठ सौ किलोमीटर, इकसठ सौ पचहत्तर किलोमीटर, पैंसठ सौ किलोमीटर। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट इकसठ सौ किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? आपके ऑप्शन है दो पॉइंट दो परसेंट, दो पॉइंट चार परसेंट, दो पॉइंट आठ परसेंट, तीन पॉइंट दो परसेंट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना भाग है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकंड दो पॉइंट चार परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है? आपको बताना है कि भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। आपके ऑप्शन है दस पॉइंट सात परसेंट, अट्ठारह पॉइंट छः परसेंट, सत्ताईस पॉइंट सात परसेंट, तैंतालीस परसेंट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट दस पॉइंट सात परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? यानी कि भारत के कुल प्रतिशत का कितना भाग पर्वत और पहाड़ियों के रूप में पाया जाता है, आपको बताना है। आपके ऑप्शन है दस पॉइंट सात परसेंट, अट्ठारह पॉइंट छः परसेंट, उनतीस पॉइंट तीन परसेंट, तैंतालीस परसेंट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड उनतीस पॉइंट तीन परसेंट, यानी कि संपूर्ण भारत के कुल प्रतिशत का उनतीस पॉइंट तीन परसेंट पर्वत और पहाड़ियों के रूप में पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है? यानी कि भारत के कुल क्षेत्रफल पर कुल क्षेत्रफल के कितने भाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है दस पॉइंट सात परसेंट, अट्ठारह पॉइंट छः परसेंट, सत्ताईस पॉइंट सात परसेंट, उनतीस पॉइंट तीन परसेंट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड सत्ताईस पॉइंट सात परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान का विस्तार पाया जाता है? आपके ऑप्शन है दस पॉइंट सात परसेंट, अट्ठारह पॉइंट छः परसेंट, सत्ताईस पॉइंट सात परसेंट, तैंतालीस परसेंट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान का विस्तार पाया जाता है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फोर, तैंतालीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रादेशिक जल सीमा समुद्र तट से कितने समुद्री मील की दूरी तक है? आपके ऑप्शन है बारह मील, चौबीस मील, एक सौ ग्यारह मील, दो सौ मील। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत की प्रादेशिक जल सीमा समुद्र तट से कितने समुद्री मील की दूरी तक है। आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बारह मील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संलग्न क्षेत्र प्रादेशिक जल सीमा के आगे कितने समुद्री मील की दूरी तक है? आपके ऑप्शन है बारह मील, चौबीस मील, सौ मील, दो सौ मील। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकेंड, चौबीस मील। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का एकांतिक आर्थिक क्षेत्र संलग्न क्षेत्र के आगे कितनी समुद्री मील की दूरी तक है? आपके ऑप्शन है सौ मील, दो सौ मील, तीन सौ मील, चार सौ मील। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकंड, दो सौ मील। सो फ्रेंड्स, अब आपको कमेंट करके बताना है कि आपके 10 में से कितने क्वेश्चन सही निकले और ऐसे ही जीके के शानदार क्वेश्चंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.